Good morning student, मैं सुमंत। आज हम फिर से एक नए टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। उस टॉपिक का नाम है Vegetative propagation. और इस टॉपिक में हम जानेंगे कि कैसे प्लांट्स की पॉपुलेशन को असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के जरिए बढ़ाया जा सकता है, यानी कि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का तरीका ही है। इसमें जो भी प्लांट्स डेवलप होंगे वो क्या कहलाएंगे? क्लोन्स कहलाएंगे। तो Vegetative propagation का मतलब है production of offspring from vegetative propagules in plant. Vegetative word का मतलब हम पहले समझ लेते हैं। वेजिटेटिव शब्द का मतलब है प्लांट का वो पार्ट जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से ना जुड़ा हो। प्लांट्स में दो तरह के पार्ट्स होते हैं, एक होता है रिप्रोडक्टिव पार्ट, दूसरा होता है वेजिटेटिव पार्ट। रिप्रोडक्टिव पार्ट में सिर्फ एक ही हिस्सा आता है प्लांट बॉडी का, जिसे हम फ्लावर कहते हैं। वेजिटेटिव पार्ट में रूट, स्टेम, लीव्स और जो भी स्ट्रक्चर उसके शरीर में डेवलप होते हैं फ्लावर को छोड़कर, वो सब वेजिटेटिव पार्ट्स होते हैं। अगर उन वेजिटेटिव पार्ट्स को हम उसकी प्लांट की बॉडी से काट कर तो मिट्टी में लगा दें तो वो एक नया पौधे में बदल जाएगा। इसीलिए हम इसे वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स भी कहते हैं। ये दो तरीके होते हैं, एक प्राकृतिक तरीके से नेचुरल मेथड से होता है, दूसरा आर्टिफिशियल तरीका जिसे आप देखते हैं नर्सरीज वगैरह में माली वगैरह करते हैं। तो हम आज एक ही मेथड पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है natural method of vegetative propagation. वैसे इनके बहुत सारे टाइप्स हैं, आप देख सकते हैं नेचुरल मेथड में roots, underground stems, sub aerial और creeping stems, aerial stems, leaves, bulbils, turions. चलिए आगे चलते हैं, इन्हें एक एक करके पढ़ना हम शुरू करते हैं। सबसे पहला पार्ट जो हमारे सामने आएगा उसे हम कहते हैं रूट्स। दो तरह के होते हैं, टैप रूट और एडवेंशियस रूट। ये रूट्स बेसिकली अगर हम रूट्स को काट कर कहीं और ज़मीन में गाड़ दें तो एक नया पौधा बनने लगेगा। तो रूट्स के एग्जाम्पल आपको कौन-कौन देखने को मिलेंगे? Dalbergia, शीशम, guava, sweet potato, dahlia, asparagus. आप जरा इस डायग्राम, और ये एक तरह की रूट है। आप देखिए इसमें दो तरह की रूट्स होती हैं, जो शकरकंद जिसे हम कहते हैं, जिसे हम खाते हैं वो स्टोरेज रूट है, और जो पतले पतले धागे उस शकरकंद से निकलते हैं उन्हें हम फाइब्रस रूट कहते हैं। तो these are the root. बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि आलू और शकरकंद एक ही परिवार के हैं, नहीं, दोनों अलग अलग हैं। ये जो शकरकंद होती है ये रूट होती है और जो आलू होता है वो स्टेम होता है, जो कि हम नेक्स्ट पार्ट में जानने वाले हैं। दूसरा नेचुरल तरीका है अंडरग्राउंड स्टेम का। अंडरग्राउंड स्टेम ऐसे स्टेम्स जो ज़मीन के अंदर दबे रहते हैं। ये पांच तरह के हो सकते हैं। पहला टाइप है ट्यूबर। ट्यूबर में एग्जाम्पल पोटैटोज मिलेगा आपको।
पोटैटोज आप जानते हैं, आपने देखा भी होगा पोटैटोज पे छोटे छोटे आईज या बर्ड्स निकलते हैं। अगर इन्हीं टुकड़ों को हम काट कर ज़मीन में लगाएं तो एक नया हमें पोटैटो प्लांट मिल जाएगा। इन्हें हम बोलते हैं बर्ड्स या आईज। ये अगर कुछ दिन आप आलू को रखे रहें तो ये जर्मिनेट कर जाएंगे। तो आगे हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक। अपने दूसरा टाइप देखने को मिलता है बल्ब। बल्ब्स क्या है? बल्ब्स बेसिकली गार्लिक और ओनियन। एक और बहुत सरप्राइजिंग बात है, जो गार्लिक और ओनियन, प्याज और लहसुन जो हमारे घर में होता है वो दरअसल पत्तियों से बना है। प्याज और लहसुन क्या है? पत्तियां हैं ये, ठीक है। आप डायग्राम में देख सकते हैं गार्लिक लहसुन में किस तरह ढेर सारी पत्तियां आपस में लपेट कर एक बल्ब्स का रूप ले लेती है। नेक्स्ट पार्ट हमारे पास है अंडरग्राउंड स्टेम में Corms. Corms आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग पिक्चर सामने दिख रही है। एक व्यक्ति एक फ्लावर को गले लगाए खड़ा हुआ है। ये दुनिया का सबसे लंबा फ्लावर है। इस फ्लावर का नाम है Amorphophallus या Zamikand. दूसरे सामने आपको दिख रहा है, इसे हम अरबी बोलते हैं, Colocasia या अरबी। ये हमारे सब्जियों के रूप में हम इसे इस्तेमाल करते हैं। चौथा पार्ट क्या है? राइजोम्स। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, NEET से लेके हर एग्जाम में बोर्ड में पूछा जाता है। राइजोम्स बनाना, जिंजर और टर्मरिक में ग्रो करते हैं। अगर इनके उस पार्ट्स को हम काट कर अलग लगा दें तो एक नया पौधा हमें मिल जाएगा। राइजोम बेसिकली क्या होते हैं, आप अदरक को देखिए, अदरक पे बहुत सारे हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स निकलते हैं, यही राइजोम्स होते हैं। अगर आप अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा काट कर ज़मीन पर बोएंगे तो एक हमें नया अदरक का प्लांट, जिंजर प्लांट या फिर बनाना प्लांट या टर्मरिक प्लांट मिल जाएगा। बर्ड्स और राइजोम्स ग्रो करते हैं नोड्स से। नोड्स क्या होती हैं? छोटी छोटी गांठें। आपने देखा होगा अदरक पे या हल्दी पे कई जगह गांठ होती है, एक उभरी हुई जगह होती है। वो बेसिकली उसको हम अगर प्लांट करें तो हम नया जिंजर प्लांट या अदरक प्लांट ले सकते हैं। ये सारे के सारे राइजोम्स क्या है? ये मॉडिफाइड स्टेम्स के अंदर आते हैं, अंडरग्राउंड स्टेम है, जमीन के। नेक्स्ट पार्ट है हमारे पास सकर्स। सकर्स में है आपके पास mint, क्राइसेंथेमम और लिकोराइस। सकर्स क्या है? ये प्लांट्स की बेस जो होती है वहाँ पे छोटे छोटे आउटग्रोथ्स होने लगते हैं। वो सकर्स मिट्टी को छूते हैं तो मिट्टी में पेनिट्रेट करते चले जाते हैं और उनसे रूट जनरेट होती है। ये अगर आप देखें तो ये एक तरीके से इनका प्रोपोगेशन का तरीका है, अपनी पॉपुलेशन एक्सपेंड करने का तरीका है, तो इसे हम सकर्स कहते हैं। तो अभी तक हमने पांच अंडरग्राउंड स्टेम्स देखे। अब इसके बाद हम नेक्स्ट नेचुरल मेथड पे आते हैं, जिसे बोलते हैं सब एरियल और क्रीपिंग स्टेम।
पहले इस शब्द को समझते हैं, सब एरियल। सब एरियल का मतलब कुछ ऐसा जो ज़मीन के अंदर अंडरग्राउंड ना हो, ज़मीन के अंदर ग्रो ना करे, ज़मीन के ऊपर हो, तो सब एरियल। क्रीपिंग का मतलब आप रेंगते हुए, क्रीप माने क्या होता है, रेंगना वाला। तो यहाँ पे आप देखते हैं इसके भी कुछ टाइप्स हैं। एक है रनर्स, आपने लॉन ग्रास देखी होगी जिसे आप साइनोडॉन भी कहते हैं। उसमें आप देखिए एक स्टैंड काफ़ी लंबा होता है और जहाँ जहाँ ज़मीन को छूता है वहाँ उसकी फाइब्रस रूट्स ग्रो करने लगती हैं। इन्हें हम रनर्स कहते हैं। लॉन ग्रास, कैमोमाइल, सेंटेला, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं रनर्स के। ये ज़मीन पर रेंगते हुए बढ़ते हैं आगे और धीरे धीरे पूरे एरिया को, ग्राउंड को कवर कर सकते हैं ये। अगला पार्ट है हमारा स्टोलॉन्स। स्ट्रॉबेरी और वेलिस्नेरिया में होते हैं और स्टोलॉन्स आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये ज़मीन के ऊपर होते हैं और थोड़े से कर्व्ड होते हैं। अगर आप इन स्टोलॉन्स को कट कर दें तो ये दो नए प्लांट्स बन जाएंगे। तो स्ट्रॉबेरी की जो खेती होती है, प्लांटेशन जहाँ होता है, वहाँ ऐसे ही स्ट्रॉबेरी को बढ़ाया जाता है। अगला तीसरा हमारा बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, बोर्ड में कई बार पूछा गया, इसे हम ऑफसेट्स कहते हैं। आपने अक्सर तालाब में या खाली जहाँ पानी भरा होता है वहाँ पे एक प्लांट को ग्रो करते हुए देखा होगा, जिसे हम अकॉर्निया या वाटर हाइसिंथ कहते हैं। इसके और भी बहुत सारे नाम, जलकुंभी। ये बहुत ज़्यादा इन्वेजिव प्लांट है, एक तरह का आप कह दीजिए पानी पे कब्जा करने वाला प्लांट है और ये पानी पर बढ़ता जाता है, उससे पानी में रहने वाली एक्वेटिक लाइफ के लिए खतरा पैदा होता है। ये हम आगे इकोलॉजी में पढ़ेंगे कि ये कैसे हार्मफुल है। I think ये सबसे ज़्यादा हार्मफुल पौधा है पृथ्वी पे। अब ये देखने में तो बड़ा खूबसूरत लगता है, कोई व्यक्ति बाहर गया होगा, उसने बाहर से इसकी ब्रांच लाके हमारे इंडिया में छोड़ दी और उसके बाद ये लगातार वाटर बॉडीज़ को कवर किया है। हाल तो ये हो चुका है कि बंगाल जो वे है, बंगाल की जो खाड़ियाँ हैं वो इससे भरी पड़ी हैं, इसीलिए इसे टेरर ऑफ बंगाल कहते हैं। वहाँ मछलियों के लिए और एक्वेटिक लाइफ के लिए बहुत बड़ा खतरा पैदा हो चुका है। तो और दूसरा एग्जाम्पल हमारा पिस्टिया, जिसे हम वाटर लेट्यूस भी कहते हैं। तो ये ऑफसेट्स, आप दो प्लांट के बीच में एक कनेक्शन होता है हॉरिजॉन्टल, आप देख सकते हैं डायग्राम में देख भी रहा है। ये ऑफसेट्स अगर ये ब्रेक हो जाए तो ये दो नए प्लांट्स बन जाएंगे। आप वाटर हाइसिंथ को कितना भी रिमूव करने की कोशिश करें पानी से, वो रिमूव नहीं होगा क्योंकि ये ऑफसेट्स ब्रेक हो जाएंगे और ये ऑफसेट्स पानी में जब तक रहेंगे नए प्लांट्स जर्मिनेट होते रहेंगे और इनको हटाना आसान नहीं होता है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं अपने एरियल स्टेम। वर्ड एरियल यानी कि ऐसे भाग जो हवा में रहता है, एयर को एक्सपोज होता है, उसे हम एरियल बोलते हैं।
तो एरियल स्टेम में आप एक बहुत ही खूबसूरत डायग्राम देख रहे हैं, अपुंशिया। अपुंशिया जिसे हम देसी भाषा में नागफनी भी बोलते हैं, कैक्टस परिवार का है ये अपुंशिया। आप जानते हैं कैक्टस की कोई भी स्टेम को काट के अगर आप प्लांट करेंगे तो एक नया पौधा आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से भी ये प्रोपगेशन होता है नेचुरल मेथड से। कैक्टस का कोई टुकड़ा किसी जानवर ने तोड़कर अगर ज़मीन पर गिरा दिया तो ज़मीन पर गिरते ही वो नया कैक्टस बन जाएगा। नेचुरल तरीका कैक्टस को अपनी स्पीशीज़, अपनी पॉपुलेशन को बढ़ाने का। दूसरा बड़ा इंटरेस्टिंग है शुगर केन, गन्ना। गन्ने पे अगर एक नोड होगी, एटलीस्ट वन नोड, तो उसको अगर हम काट कर ज़मीन में प्लांट करते हैं तो एक नया, अ, शुगर केन प्लांट डेवलप हो जाएगा। तो शुगर केन की खेती जो होती है, गन्ने की जो खेती होती है, उसमें इसी तकनीक को उपयोग करके उसके टुकड़ों को काट काट कर ज़मीन पे बोया जाता है। एटलीस्ट वन नोड होनी चाहिए। नोड का मतलब क्या होता है? गांठ। आपने देखा है जो, अ, अ, ब्लॉक्स होते हैं गन्ने में, अलग-अलग ब्लॉक्स जुड़े होते हैं, टुकड़े, वो बीच की जो इंटर वो होता है उसे हम गांठ कहते हैं। तो शुगर केन की गांठों का प्लांट किया जाए तो नया शुगर केन मिल जाएगा। ये एरियल स्टेम का तरीका। अगला पार्ट हमारे पास है लीव्स। कुछ प्लांट्स बड़े अद्भुत होते हैं, उनकी पत्तियों से भी एडवेंचरस बर्ड्स निकलते हैं। वो अगर उस प्लांट के, अ, लीव्स से अलग होकर ज़मीन पे गिर जाएं तो क्या हो जाएगा, एक नया प्लांट डेवलप हो जाएगा। बहुत ही अमेजिंग प्लांट ब्रायोफाइलम। आप डायग्राम में देख सकते हैं जो उसकी लीफ की मार्जिन्स हैं उसमें छोटे-छोटे एडवेंचरस बर्ड्स निकल रहे हैं और यही एडवेंचरस बर्ड टूट जाते हैं और ज़मीन पर गिर जाते हैं। इससे उस प्लांट्स की पॉपुलेशन, उस प्लांट्स की स्पीशीज़ ग्रो करने लगेगी। ये सब क्लोन्स होंगे क्योंकि इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन्वॉल्व नहीं है। ये कैसा है? असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। तो जो भी नया ऑफस्प्रिंग, नया प्लांट डेवलप होगा वो अपने पेरेंट्स की एग्जैक्ट कॉपी होगा। एडेंटम कॉर्डाडेटम, इसे हम वॉकिंग फर्न भी कहते हैं क्योंकि इसकी अगर इसकी पत्तियां किसी मिट्टी के टच करती हैं, कांटेक्ट में आती है, तो वहाँ पे जर्मिनेट करने लगती हैं और एक नए प्लांट को बना सकती हैं। तो आपने दो एग्जाम्पल देखे, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, जो लीफ से प्रोपोगेट करते हैं वेजिटेटिवली, ब्रायोफाइलम और एडेंटियम कॉडेटम, जिसे हम वॉकिंग फर्न भी कहते हैं। अब अगले पार्ट पे आते हैं बल्बिल्स। बल्बिल्स बेसिकली, अ, एक आउटग्रोथ होता है प्लांट्स की बॉडी पे। अगर ये प्लांट की बॉडी से अलग हों और इन्हें मिट्टी में, अ, दबा दिया जाए या मिट्टी में ये अपने आप गिर जाएं तो ये क्या करने लगेंगे, जर्मिनेट करने लगेंगे, तो एक नया प्लांट क्रिएट हो जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, ऑक्सैलिस। ऑक्सैलिस एक तरह का फ्लोरल प्लांट है, फ्लावर्स आते हैं उसमें, और इसकी, अ, ऐसे ही बल्बिल्स इस पर भी ग्रो करते हैं, उन बल्बिल से ये लगातार एक्सपेंड करता है। तीसरा एग्जाम्पल हमारे पास बहुत कॉमन है, हमने हक बहुत देखा है, पाइनएप्पल। पाइनएप्पल पे आपने देखा है ये ढेर सारी आउटग्रोथ्स जो दिख रही हैं, यही आउटग्रोथ्स अगर अलग-अलग कर दी जाए और ज़मीन में प्लांट की जाए तो एक नया हमें पौधा मिल जाएगा। तो पाइनएप्पल का जर्मिनेशन भी, प्लांटेशन भी किस पे बेस्ड होता है, बल्बिल्स पे। कुछ एग्जाम्पल्स आपको दिख रहे हैं, डायोस्कोरिया याम या लिली क्लोरोफाइटम। फिलहाल आपके लिए तीन सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं, agave most important, oxalis and pineapple.
ये जितने भी टॉपिक्स आपके में आ रहे हैं आपको इन सब के एग्जाम्पल ढंग से रट लेने हैं, क्योंकि एग्जाम्पल से ही वहाँ क्वेश्चन पूछा जाता है, पूछते हैं। लास्ट एग्जाम्पल हमारे पास है टूरियंस। टूरियंस क्या होते हैं? टूरियंस बेसिकली वाटर प्लांट्स में देखने को मिलते हैं, एक्वाटिक प्लांट में, जैसे पोटामेजोटॉन, यूट्रिकुलेरिया। यहाँ पर छोटे-छोटे आउटग्रोथ होते हैं, टूरियंस स्टेम से निकलते हैं। अगर वो प्लांट बॉडी से टूट कर अलग गिर जाएं नेचुरली तो वो एक नया प्लांट को क्रिएट कर देते हैं। तो अभी तक हमने जहाँ बात की सारे के सारे नेचुरल मेथड ऑफ प्रोपगेशन, अगला हमारा टॉपिक जो होने वाला है वो है artificial method of vegetative propagation. Artificial को अभी समझ लेना, आर्टिफिशियल मतलब इंसान जो करता है। अभी तक आपने जितने भी मेथड्स पढ़े वो सारे के सारे नेचुरल तरीके से हो रहे थे। जो वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स हैं नेचुरली प्लांट बॉडी से टूट कर नीचे गिर जाते हैं और उनकी स्पीशीज़ को बढ़ाने में हेल्प करते हैं। आर्टिफिशियल मेथड में मैन यानी कि हम लोग, आदमी, उस प्लांट के टुकड़े को काटेंगे और ज़मीन पर बोएंगे अपने आर्थिक लाभ के लिए, अपने फ़ायदे के लिए। सो, आज के लिए इतना ही। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को supersimplescience। आपके लिए हम बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियो लाने के लिए तैयार बैठे हैं। बस आप हमें सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you.